तो दोस्तो नमस्कार सशेकाल असलाम अलेगुम मैं शादाम मलिक आपका दोस्त आज आपके लिए एक बहुत अच्छी वीडियो लेगा आया हूं मैं कबूत्रों की बिमारी के लिए आप ने देखा होगा कबूत्रों को नजला हो जाता है तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि नजला कैसे होता हूं मुह में कपास हुए थी कबूत्र कपास कपास साप करने है नजले में ये एक बच्चा है चोटा था और ये नजले में ये देखिए एक चोटा बच्चा है और ये सारा नजले मोरा है मदरासी है ये इसको नजला है और इसके जो मुह में है कपास हो रही है इसके मुह के अंदर तो हम पहले कपास को साप करेंगे फिर इसको मेडिसिन देनी है ध्यान से देखिए क्या मेडिसिन देनी है क्वास के लिए हम एक छोटा सा लगड़ी का लगड़ी का चोड़ा टुकड़ा यूज़ करेंगे अब उत्र को एसे रखना है और जिसका धीर से मुझ खोलना है यह कपास है जिसके मुझे निकलिए कपास अब यह मुझे के छोटा बैस्चा है और इसका मुझ साफ हो गया अब सिर्फ इसको है नजला न頭 ना धिकलिए को ज 요र्ष कि मेटिस अंदे नहीं ध्यान captain निजला है इसके गले में इसका नाम दिख रहा होगा आपको एंडरो स्ट्रोंग एंडरो फ्लक्सिंग औरल सल्यूशन यह एंडरो स्ट्रोंग है और बहुत अच्छी जो पहले एंडरो से नाती थी उसी कहीं साल्ट है और बहुत फाइदे बन चेंगा हम इसको इसे ड्रॉप से सिरफ दो बून डालन जादा नहीं देना है यह हम वेफर खोल लेंगे एक बार इसको शेक करेंगा ओपन और यह और यहां से सिरफ दो बून लेनी है कि इसके अंदर सिर्फ दो बून देना कि बच्चे की चौंश खोल लिया है और यह देखे अ हमने सिर्फ इसको दो बूंद दिया अब च्छोटा बच्चा इसने कली डाली अब च्छोटा बच्चा है अब कली डाले इसने तो लाच चुकता आब अब उड़ान शुरू नहीं हो इसकी तो इसको भी छोड़ देंगा तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि गले में इंफेक्शन और नजले में क्या मेडिसिन देनी है में एक बार फिर से आपको इसका वेफर दिखा देता हूं यह देखिए अन्रो फ्लॉक्सीन औरल सल्यूशन यह बहुत बेस्ट है वेटनरी की शॉप पर मिलेगी यह सिर्फ दो बून देनी जादा नहीं देनी सुबासां दो दो बून दो या तीन करके जरूर बताएं और आगे मैं अपडेट करूँ आपको और भी मेडिसींज हैं लीवर के लिए ब्रोटोन है और यह बहुत अच्छी है जो बच्चों कराते हैं चोड़े बच्चों बढ़ाई करने के लिए इससे बच्चे बड़े स्ट्रॉंग रहते हैं और कभूतर भी अगली वीडियो में आज के लिए बाई इतना ही था थैंक्यू सो मच ओल अप्यों कि अ कि अ